नरंद्र मोधी जिन्दावाद मेरे भाषण से पहले मैं तीन बार भारत माता की जैका जैकारा बुलवाऊंगा और आप सबसे मेरा अगरह है मंच से भी मेरा अगरह है कि पूरी ताकत से दोनों मुठी बंद करके जब मैं बुलवाऊंगा तब तीन बार भारत माता की जै बोलना है पराक्रमी भारत के लिए भारत माता की जै वीज़ई भारत के लिए भारत माता की जै वीर जवानों के लिए भारत माता की जै बहुत बहुत परिशत के सदस्या साउसद गान विहार सरकार के मंत्री गान विदायक गान वाजपा जदयू लोजपा उसके सभी वरिष्ट नेता गान विए भारत मेरे प्यारे भाई और बहनों महान प्रदेश बिहार और एकर महान जनता के हम प्रणाम करताने हम बिहार के इन महान जनता का आदर पूर्वक प्रणाम करी जिये बिहार के सब लोगन के प्रणाम करी थियो महात्मा बुद्ध, अमात्य चानक्य, गुरु गोविन सी जी, समराट अशोक, दक्तर राजेंदर मुझात, लोकनायक जैप्रकात, नारायन, करपुरिक ठाकोर, श्री बाबु, अनुग्रह नारायन सी वीर कवर सी विद्यापती और रामधारी सी दिन कर समेथ अनेक रुश्यों और मनुश्यों ने जिस दर्ती से देश और दुनिया को आलोकित किया है ऐसे बिहाँ अनुश्यों और मनुश्यों और समेथ एक बाइवद को आलोकित आलोकिता अनिया की रड़ल मनुश्यों और रामधारी सीो अनुश्यों पहाँ कि अध्याची आग्रह को चंपारण से निकले गांधी कि मुख्यमंत्री जी ने दो अकुबर तक सित्ती हासिल करने की जो गोच्णा की है मैं आदर्पुर्वगुं का अभिनंदन करता हूँ और बिहार की जंता का भी अभिनंदन करता हूँ साथियों इस एक्तिहासिक गांधी मैदान से आप सभी के साथ कुछ पल साजा करने का सवभा गया आज मुझे और मेरे सभी साथियों को फिर से बिला है और स्वयम वरुन देवता भी हमारे संकल्प को आशिरवाद देने आया है भाई और बहनों आपका प्रधान सेवह होके नाते मुझे अने एक बार बिहार आने का मौका मिला है जब ये जिम्मेदारी नहीं थी तब भी बहुत पार बिहार आया हूँ आज वाकई मुझे ये देख करके खुशी होती है कि नितिश बाबु जैसे करमट शानी गरीब की चिंता करने वाले विक्तित्वनें कैसे बिहार को उस पुराने दोर से बाहर निकाल कर एक नई दिशादी है जिस राज में इतनी प्रतीवा हो जहांके नव जवानों में इतना सामर्त हो जो देश की बिरोक्रसी से लेकर राज नीती तक अपना सकारत पर प्रभाव दिखा रहा हो उस बिहार को एक धुमर से निकाले का काम नितिश जी और सुशिल जी की जोड़ी ने और यहां की NDA की पुरी टीम ने एक अधूद काम किया बिहार में NDA और केंदर में भी NDA होने की बज़ा से आज यहां विकास की रप्तार को नई तेजी मिली है अब तो पट्ना में मेट्रो का काम भी शुरू हो चुका है यहां की ताभिक भवस्ता अब CNG आधारित होने वाली है साथ में पट्ना के लोगों को अब पाइप के माध्यम से सस्ती और अच्छी गैज भी मिलने लगेगी नितिश जी ने नल से जल देने का बिड़ा उठाया है और आप पाइप लाइन से गैज का काम भी होने वाला है यह पट्ना को स्मार्ट बनाने की प्रक्रिया को और गती देने वाला है साथियों यह जो बड़लाव आ रहा है उसके लिए फिर एक बार नितिश जी सुचिल जी और एंडिये की पूरी टीम अनेक अभिनंदर की अधिकारी है अनेक अनेक बढ़ाई के पात्रह है बिहार को अप्राज और ब्रस्ताचार से मुक्त कराने का संकल पर लेकर आप सभी ने मिलकर बिहार को जिस स्थिती से बहार निकाला है वो प्रसंचनिया है भाई और बहनों बिहार ने विकास की जिस रफका को पकड़ा वो और गती पकड़े इसके लिए केंडर की एंडिये सरकार ने निरंतर प्रयास किया है कुछ दिन पहले ही बरोनी में 30,000 करोर से अधिक की परियोजनाओं की शुरुआत की गई है ये बिहार के विकास के लिए किये जा रहे निरंतर प्रयासों की एक और जलग है साथियों एंडिये की सरकार ये सुनिश्चित करने में जुटी है कि बिहार में विकास की पंचधारा यानि बच्चों की पढ़ाई यूवा को कमाई बुजुर्गों को दवाई किसान को सिंचाई और जन जन की सुनवाई ये सुनिश्चित हो इसी सोच के साथ बिहार में इंफास्ट्रक्टर के विकास को प्रात्विक्ता दी जा रही राजबे, एम्स, मेडिकल कॉलेज, आयायम या फिर उच्च और प्रोफेस्टनल एजुकेशन से जुड़े दूसरे संस्तान खोले जा रहे है यह गाँ और शेहरों की सडकों का यहां के नेश्टनल हाइवे का चौड़ी करण हुआ है जो पुराने पूल है उनको सुधारा जा रहा है नए फ्लाइवोर का निर्मान किया जा रहा है बाईयो बहनो रेलवे की पुरानी व्यवस्ताओं में भी सुधार किया गया है उनका बिजली करण हो रहा है पटना रेलवे जंक्षन को नए रंग रूप में आप सभी देखी रहे है सड़क और रेल के साथ साथ हवाई यात्रा तो भी सुगम और सस्ता बनाया जा रहा है पटना एरपोर्ट को बारा सो करोड टुपिय से अधीद की लागत से विस्तार दिया जा रहा है आधुनी करण किया जा रहा है साथ में इसको उडान योजना से भी जोड़ा गया है इतना ही नहीं अब तो गंगाजी के माज़म से बिहार को यहां के उद्वियों को देश के समुद्री इलाकों से जोडने का काम भी चल रहा है इससे बिहार को लाब मिलना सुरू हो चुका है भाई और बहनों परीवहन के साथ साथ बिजली और उर्जा से जुड़े दूसरे इंफरसक्टर पर भी विशेज ज्यान दिया जा रहा है गाउं गाउं तक बिजली पहुँचाने का भ्यान जो हमारी एंडिये सरकार ने चलाया है उसका लाब पूरे बिहार को मिल रहा है सवबाग्य योजना के तहट हर गरीब के घर मुक्त बिजली करेक्शन देने का हम सफल हुए है और मैं नितिश जी को बढ़ाई देता हूँ आज बिहार के हर घर में बिजली पहुँचाने का संकल बबबुरा कर रहे है इसी तरह बिहार को पस्तिमी भारत और पुर्वी भारत के समुद्री किनारों को पाइपलाइन के मार्जम से जोडने का काम जोरों पर है और यहां के रसोई को और यहां के उद्योगों को गेस आधारित बनाया जा रहा है यही कारण है कि आज बरोवनी के खाद कारखाने जैसे अनेक उद्योग फिर से शुरू हो पा रहे हैं इस बिहार के युवास साथ्यों को रोजगार के आउसर उपलबतर हुए है साथ्यों यह जितने भी काम मैंने गिनाए हैं उन से बिहार में उद्योगों के लिए एक बहतर बातावन बना है साथियों उद्जोगों के साथ साथ हमारे अंगदाताओं के लिए भी देश के इतिहास की सबसे बड़ी योजना पी-एम किसान सम्मान निधी आज जमिन पर उतर गई है इस योजना का लाफ बिहार के डेड़ करोड से अधी किसानों समेश देश के लगभग बारा करोड किसानों को होगा ऐसे किसान जिनके पास पाँच एकर या उससे कम जमीर है उनको बैंक खाते में सीधी मदद मिली सूनिस्चित हुई है अभी की स्थिती के हिसाब से ही देश के किसानों को इस योजना के माध्यम से हर वर्ष प्रती वर्ष पच्चतर हजार करोड रुपिये सीधे उनके खाते में जमा होंगे कोई पिचोलिया नहीं कोई तलाल नहीं कोई चोरी करने वाला नहीं अब उन्हें बीच खाक किटना सक चारा जैसी जरुवतों के लिए किसी से कर्ज नहीं मांगना होगा साथियों चारे के नाम पर क्या क्या हुआ है ये पिहार के लोग बहुत बहतर तरीके से जानते हैं अब विचोलियों से मोक्त सीधे बैंक खाते में पैसा जमा करने वाली ये प्रभावी योजना NDA सरकार ने आपके इस चौकीदार ने आपके इस चौकीदार ने शुरू की है ये जो लूट खसोट बेनामी प्रापर्टी और विचोलियों की संस्तुर्ती और बिहार और देश की राजनिती में दसकों से सामान ने हो चुकी थी इसको बंद करने की हमने हिम्मत दिखाई थी गरीब और मद्दमबर के हक और पसीदे की कमाई पर जो अपनी दुकाने चला रहे थे वो आप चौकीदार से परेशान है और इसलिए चौकीदार को गाली देने की कमपिडिशन चल रही है आप आस्वस्त रहे आपका ये चौकीदार पूरी तरह से चौकनना है सुरक्षा चाहे गरीब की हो या सुरक्षा देश की देश पर बुरी नजर करने वालों के सामने आपका ये चौकीदार और हमारे एंडिये गडबन दनिया दिवार बन करके खड़ा है देश की रख्षा सुरक्षा गरीब बन्चीत शोसीत मध्यंबर के हित में जितने भी मिश्कील जितने भी बड़े फैसले लेने हैं वो डंके की चोट पर लिये जा रहे हैं और आगे भी लिये जाएंगे बीते पाँच वर्षों में एंडिये की सरकार ने जितने जादा गरीबों के जीवन में बदलाव लाने का काम किया है ये अभूत पुर्वा है साथियों केंडर की एंडिये सरकार ने करीब पच्चास करोड गरीबों को पाँच लाख रुपिय तक का मुक्त का इलाज की सुविदा से जोड़ा लगबग पैंटीस करोड लोगों के बैंक खाते खुणवाए लगबग 21 करोड लोको दो लाख रुपिय तक के दुरगटना लगबग साथ करोड गरीब बहनों को मुक्तर असोई गैस कनेक्शन दिया है तीन करोड से अधिक मध्यमवर के साथियों को इनकम टेस्ट के दाइरे से बहार दिया काल दिया मुक्ति दे दी देड़ करोड से अधिक गरीबों को अपना पक्का घर दे दिया देड़ करोड से अधिक लोगों को अटल पेंसन से जोड़ा है इसी तरह सामान्य वर्ग के गरीबों को दस प्रतिशत आरक्षन भी एन्डिये की ही सरकार ने दिया है और ये काम भी बाकी वर्गों के हक को छेड़े बिना किया गया साथियों ये जितनी भी उपलब्दिया अब तक मैंने गिनाई है ये तबी संभव हो पाया है क्योंकि 2014 में आपने एक मजबूत एन्डिये को जना देश दिया साथियों 2014 से लेकर अब तक का समाएं बेश की भुनियादी आवशक्ताओं को पूरा करने का था दोजार उन्डिस तक का समाएं जरुरतों को पूरा करने का था और दोजार उन्डिस के बाद आगे का समाएं देश को 21 सदी में नई उचाई पर पहुँचाने का है बीते पांच वर्षों में नए भारत की एक मजबूत नीव एन्डिये ने मिलकल तयार की है अब समाएं आ गया है इस मजबूत नीव पर ससक्त समरुद्ज नए भारत का निर्माण हो भाई और बहनों देश में अगर महा मिलावट पाली सरकार रहती तो ना फैसले होते और ना ही गरीबों का कल्यान होता इन लोगों की प्रवुर्ती अपना विकास करने की है देश का विकास करने की नहीं है मेरे पिहार के भाईयों मैंनों और मेरे देख के भाईयों मैंनों जरायाद कीजिए जरायाद कीजिए जब अकल जी प्रधान मंत्री थे तो उन्होंने एक से बढ़कर एक अनेक योजनाए शुरू की देश में नए नए हाइवेज का अनिर्मान गामों तक सड़क का अनिर्मान सबको सिक्षा का अभियान उन्होंने कितनी ही योजनाए शुरू की लेकिन जब कॉंग्रेस और उनके साथी सरकार में आये तो सारे कामों की रब्तार दीमी कर दी गई है हमारे नितिज जी तो खुद गवा है अटल जी की सरकार में रेल मंत्री के तौड़ पर उन्होंने पिहार के लिए कितना कुछ किया लेकिन उनकी शुरू की गई सारी अने के वजनाओं को भी कॉंग्रेस ने दस साल में आगे नहीं बढ़ने दिया गंगा पर बने दो पुल्क इसके जीते जागते उदारन है जब वो रेल मंत्री थे तो अटल जी ने उनका सिलान्यास किया था उनके कियाने के बाद दोनों पुलों पर काम लगबग ठप पड़ गया NDA सरकार आने के बाद इन पुलों के काम में तेजी आई और मेरे द्वारा उनका लोकारपन किया गया साथियों महा मिलावट के घटक सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए जीते है उन्हें देश की कोई परवा नहीं है न वो देश की परवा करते यही सीख हमें उनके इतिहास और उनके वर्तमान से मिली है साथियों आप सभी इस बाद के साच्ची है कि जब हमारे देश की सकसम सेना आतं को कुचलने में जुटी है सीमा के बीतर हो या सीमा पार आतं के ठिकानों पार प्रहार करने में लगी है ऐसे समय में देश के भीतर ही कुछ लोग क्या क्या कर रहे हैं देश की आवाज को हमारी सेना के होसलों को बुदन करने के बजाए वो ऐसी बाते कर रहे हैं जिससे दुश्मनों के चेरे खिल रहे हैं पाकिस्तान में टीवी पर उनकी बाते उनकी तस्विरे दिखा दिखा कर पाकिस्तान में तालिया बज रही है साथियों जब आतंकी फैक्टरी चलाने वालों के खिलाब एक सूर से एक स्वर से बात करने की जरुवत थी तब दिल्ली में 21 पार्टिया मिल करके केंद्र की एंबीए सरकार के खिलाब निंदा प्रस्ता और पारित करने के लिए इकटी हुई थी बिहार का देश का कोई भी सकारफ पर सोच वाला व्यक्ति उनके उस कृत्ते को कभी भी माप नहीं करेगा करेगा क्या माप करेगा क्या क्या ऐसे समाए पाकिस्तान खुज हो ऐसी फासा बोलनी चाहिए क्या क्या पाकिस्तान में तालिया बजे ऐसा पाम यहां करना चाहिए क्या क्या यह स्वभा देता है क्या अब इनी दलों के देता हमारे वीर जवानों ने जो पराक्रम दिखाया उस पर संदे कर रहे है जैसे उन्हों ने सर्जिकल स्ट्राइक का समुद मागा जा रहा था अब वो आतन की ठिकानों को हवाई हमले में खपची जाने का भी सबूत मांगने लगे है साथियों मैं कॉंग्रेस और उसके सहियोगी दलों से जानना चाहता हूँ कि यह आखिर वो क्यों हमारे वीर जवानों का मनोबल तोड़ने में लगे है आखिर क्यों कॉंग्रेस के नेता उसके सहियोगी दलों के नेता ऐसे बयान दे रहे हैं जिससे देश के विरोधियों को फाइदा हो रहा है साथ्यों केंडर की एंडिये सरकार ने देश को नई निती और नई रिती दी है कॉंग्रेस और उसके सहियोगी दलों का देश की सुरच्छा को लेकर जो रवया था वो देश देख चुका है अम नया हिंदुस्तान नई निती और नई निती के साथ आगे बढ़ रहा है अब भारत अपने वीर जमानों के बनुदान पर चूप नहीं बैठता चून चून करके हिसाब लेता है दुनिया में कहां किसे कैसे बात करनी है और उसका परनांद क्या होता है इसको देश आज अच्छी तरह से अडुबव कर रहा है हाल ही में आपने देखा होगा इसलामिक देशों की कॉन्फरंस में कैसे बारत को सम्मान के साथ बुलाया गया हमारी बात सुनी गई पचास साल बाद ये हुआ है भाईयो मैंनो आपको गर्ब होता है कि नहीं होता है आपको आनंद होता है कि नहीं होता है साथियों इन पचास सालों में जादातर समाए देश पे कॉंग्रेश और उसके ही सहियोगी दलोपी सरकार रही है क्यों वो भारत की बुलंदावाच दुनिया के ऐसे मंचों पर नहीं रख पाए क्या इसका जबाम उन्हों ने देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए भाईयों बैनों मैं आपको पताना चाहता हूँ अभी हाली में अभी हाल में साउदी अरब ने वहाँ के क्राउन प्रिंस बारत आये थे तो उनके सम्मान में भोजन था तो भोजन पे हम बाते कर रहे थे बातों दातों में मैंने उन्हें कहा कि देश ये हिंदुस्तान में तेज गती से आर्थिक विकास हो रहा है हमारा मद्यंबर का दाइरा बढ़ता जला जा रहा है लोग गरीबी से भारा आ रहे हैं तो उनके मन में भी नहीं नहीं चाहे जगती है तो उन्हें मुझे पुझा क्या मैंने के हमारे मुसल्मान भाई अब बड़ी मात्रा में हज के लिए जाना चाहते हैं लेकिन आपका कोटा कम पढ़ रहा है तो नहीं कहां मोदी जी बताइए मैं क्या करूँ मैंने कहां भारत का कोटा बढ़ा दीजिए और आपको खुशी होगी दो लाग कर दिया दो लाग दुनिया में किसी भी देश का कोटा नहीं बढ़ा हमारे देश के मुसल्मान हज यात्रा कर सके इसलिए कोटा बढ़ गया ये भारत के आवाज सुनी जा रही है इतना ही नहीं मैंने दूसरी बात कही मैंने क्राउन प्रिंसे कहा कि भारत के नौजवान साओध एरेविया में रोजी रोटी कमाने आते हैं हमारे गरीब परिवारों से होते हैं भले भले लोग होते हैं मेहनत करते हैं जाधातर मेरे मुसल्मान परिवारों से होते हैं अब उनसे कुछ छोटी मोटी गल्तिया हो जाती है उनको वहाँ के कानुन का पालन नहीं कि पता होता है और बेचारे जेल चले जाते है और सालों तक जेल में रहते है मैंने कहा मुझे आपकी मदद चाहिए उन्होंने क्या चाहिए मैंने कहा जल्दी से उनका केस चले और उनको जेल से रिहाई कर दिया जाए उन्होंने का मोदी जी आपने कहा है ना मैं आज आपको शाम तक जबाब दे दूँगा आप हैरान हो जाएंगे साउदी अरविया के क्राउन प्रिंस शाम को रास्त्पती भवन में जब हम डिनर पर बैठे थे तो उन्होंने का मोदी जी कुछ मिठा खालो मैंने का किस बात का बोले साउदी की जेल में बारत के जो आठ सो पचास लोग थे उनको छोड़ दे का मैंने फैसला कर लिया ये होता है दुनिया के साथ नाता भाई मैं इन फैसलों के लिए साउदी अरव को क्राउन प्रिंस को रदैपुर्वक धन्यवाद देता हूँ बाई उबाई साथियों के विदेश में बारत के बत्रे प्रधाव दूसरे देशों के साथ मजमुद होते हमारे रिस्तों का एक और उदारण है लेकिन ये इसका भी उदारण है कि पहले कॉंग्रेस और उसके साथियों ने किस तरह से देश चलाया है वोट लेकर के भूल जाने वाले ऐसे लोगों को अब भली बाती पहचान गया है पहचान गये हो और नहीं हो अपने स्वार्थ के लिए अपने परिवार के लिए राजनिती करने वालों के पास मोदी को गाली देते रहने के सिवाए और कोई काम नहीं बचा है मेरे प्यारे विहार के भाईयों मेहनु और मेरे देश के भाईयों मेहनु आप चीजों को बारी किसे देखिए चीजों को समझेने का प्रयास कीजिए क्या चल रहा है आजकर साथियों वे कहते हैं कि आओ मिलकर मोदी को खत्म करें वे कहते हैं आओ मिलकर के मोदी को खत्म करें और मोदी कहता है आओ हम सब एक होकर आतंगबाद को खत्म करें आप मुझे बताइए आतंगबाद को खत्म करने के लिए एक होना चाहिए नहीं होना चाहिए आतंगबाद को खत्म करना प्रात्मिक्ता होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए लेकिन उनकी प्रात्मिक्ता है मोदी को खत्म करो मेरी प्रात्पिक्ता है आतंगवाद खतम करो वे कहते हैं कि आओ मिलकर के मोधी को खत्प करो मैं कहता हूँ आओ मिलकर गरीबी का मुकाबला करे देश को गरीबी से मुक्त करे वे कहते हैं कि आओ मिलकर मोधी को खत्प करे मैं कहता हूँ आओ हम सब एक होकर ब्रस्टा चार और काले दन को सबाब पकरे वे कहते हैं कि आओ मिलकर मोधी को खत्प करे मैं कहता हूँ कि आओ हम सम मिलकर देश के नवजवानों के लिए नए अवसर बनाए उनके सपने पुरे करे इसके लिए काम करे वे कहते हैं कि आओ मिलकर मोदी को खत्प करे मैं कहता हूँ आओ सम मिलकर के देश में कूपोशन को खत्प करे गंदगी को खत्प करे मेरे प्यारे भायों बेनों नियत नियत का फर्क है साथियों अपने देश को विश्व में नई उचाई पर पहुंचाने के लिए मैं दिन्राथ एक कर रहा हूँ नए रास्ते बना रहा हूँ और मुझे ही रास्ते से हटा देने के लिए काम कर रहे हैं साजी जरत रहे हैं जूठ बोल रहे हैं लेकिन भाईयों और बेनों बिहार के लोग देश के लोग इतने जागरुद है कि इनकी सारी बाते एक के बाद एक देश के सामरे अब आ चुकी हैं देश के लोग मन बना चुके हैं कि इन्हें एक बार फिर सजा देंगे उनकी गलतियों के एसास कराएंगे ये अपनी राजनिती करते रहे हम देश के विकास के लश्क को लेकर निरंतर आगे बढ़ेंगे इसी विश्वास के साथ फिर से इतनी बड़ी तादाद में आ करके हम सब को जो आशिरवाद दिये मैं रजय पुर्वक आपका अभिननन करता हूँ आपका धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ दोनों मुर्थी बंद करके पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की